So hello guys, welcome to IT power. दोस्तों, अगर आपने भी अपने बच्चे का आर टी पच्चीस का एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था, जिसके तहत फ्री में एडमिशन होते हैं, अगर आपने वो फॉर्म फिल किया था आर टी ई पच्चीस का, तो उसका फर्स्ट राउंड का रिजल्ट आ चुका है। इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा, कैसे रिजल्ट चेक करना है, कैसे अपने बच्चे का नाम चेक करना है और किस स्कूल में आपके बच्चे का एडमिशन हुआ है, वो पूरा प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप पे गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे लिखना है आपको सर्च में आर टी ई पच्चीस, आर टी ई पच्चीस लिखेंगे तो सर्च कर देना है। उसके बाद गूगल पे ऐसा रिजल्ट दिखेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक वेबसाइट दिखेगी U P S D C dot G O V dot in. इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। वेबसाइट ओपन होते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ से आपको lottery रिजल्ट पे क्लिक करना है। lottery result पे क्लिक करते ही कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ से आपको अपना जिला सेलेक्ट कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अलीगढ़ का चेक कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ से अलीगढ़ सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ से सेलेक्ट लॉटरी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से लॉटरी वन को सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे ये पूरी लिस्ट आ जाएगी। इस लिस्ट में आप अपने बच्चे का नाम सर्च कर सकते हैं। लिस्ट काफ़ी बड़ी है, ठीक है, तो सर्च करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका बताता हूँ नाम सर्च करने का। तो मैं एक शॉर्टकट तरीका आपको बता देता हूँ नाम सर्च करने का। तो, तो आपको अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के कीबोर्ड पे कंट्रोल प्लस एफ टाइप करना है। कंट्रोल प्लस एफ लिखेंगे तो यहाँ पे एक सर्च बॉक्स आ जाएगा। इस, इसमें आप स्टूडेंट या फादर का नेम एंटर कर सकते हैं। जैसे मैं स्टूडेंट का नेम एंटर करता हूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इस तरीके से, जैसे मैंने यहाँ पे वैशाली टाइप किया है तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वैशाली नाम का यहाँ पे स्टूडेंट का नाम आ चुका है। अब आप यहाँ पे मैच कर सकते हैं, जैसे ये यहाँ पे लिखा हुआ है वैशाली बघेल और उसके फादर का नेम लिखा हुआ है गौरव कुमार और इसका रजिस्ट्रेशन नंबर ये यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। इससे आप चेक कर सकते हैं। अब आपको ये चेक करना है कि आपके बच्चे का किस स्कूल में एडमिशन हुआ है, तो वो कैसे चेक करेंगे। आपको यहाँ से आर टी ई की वेबसाइट पे फिर से आ जाना है और यहाँ पे आपको चेक करना है स्टूडेंट एप्लीकेशन स्टेटस। ये आपको लेफ्ट साइड में ये दिख रहा है स्टूडेंट एप्लीकेशन स्टेटस, इस पर यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से डिस्ट्रिक्ट यानी अपने ज़िले को सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने यहाँ से अलीगढ़ सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है आपको। तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जो फॉर्म था उसमें लिखा हुआ होगा रजिस्ट्रेशन आईडी, उसको वहाँ से नोट कर लीजिए और यहाँ पे आपको इसमें टाइप कर देना है। तो मैं नोट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे एंटर कर दी है मैंने और यहाँ पे ये जो कैप्चा लिखा हुआ है इसको यहाँ पे टाइप कर देंगे और यहाँ से ये कैप्चा को टाइप कर देंगे और यहाँ से सर्च पे क्लिक कर देंगे। तो मैंने सर्च किया तो देखो स्टूडेंट की कंप्लीट डिटेल आ गई और लास्ट में यहाँ पे स्कूल का नाम भी आ गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलॉटेड स्कूल, इस बच्चे को ये स्कूल अलॉटेड हुआ है। ऐसे ही आप अपने बच्चे का रिजल्ट चेक कर सकते हैं किस स्कूल में एडमिशन हुआ है या नहीं। अगर आपके बच्चे का नहीं हुआ होगा तो यहाँ पे स्कूल का नाम नहीं आएगा। और इस प्रिंट को फाइनल प्रिंट कर लीजिए आप। उसके बाद आपको ये बी एस ए ऑफिस में या स्कूल में दिखाना पड़ेगा इसका प्रिंट। इस तरीके से आप अपने बच्चे के रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.